पाम ऑयल की कीमतों में हफ्ते के तीसरे दिन पाँच फीसद तक की गिरावट देखने को मिली। इससे इसका price जनवरी 2021 के निचले स्तर पर पहुँच गया। फूड से लेकर कॉस्मेटिक्स और बायोफ्यूल में पाम ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। दो सप्ताह पहले यानी 13 सितंबर को मलेशियाई पाम ऑयल फ्यूचर में लगभग छह फीसद की मजबूती दर्ज की गई थी। दरअसल अमेरिका में सोयाबीन की फसल में कमी के साथ ही प्रमुख खरीदार भारत से डिमांड बढ़ने के अनुमान से पाम ऑयल को सपोर्ट मिला था। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक भारत से पाम ऑयल का import एक महीने पहले की तुलना में अगस्त में सतासी फीसदी बढ़कर 11 महीने की ऊंचाई पर पहुँच गया, क्योंकि कीमतों में गिरावट के चलते रिफाइनर्स ने अपनी खरीदारी बढ़ा दी है। वहीं मलेशियाई पाम ऑयल एसोसिएशन के नए चीफ एग्जीक्यूटिव जोसेफ टेक ने कहा है कि दुनिया में दूसरे सबसे बड़े उत्पादक देश में crude पाम ऑयल का उत्पादन 2022 में 1.8 करोड़ टन रहेगा। वहीं देश में एरिया के हिसाब से 40 फीसदी प्लांटेड पाम का प्रतिनिधित्व करता है। उन्होंने ये भी कहा है कि लेबर की खासी कमी हो गई है। हालाँकि सरकार ने विदेशी वर्कर्स के कोटे की कुछ एप्लीकेशंस को मंजूरी दे दी है, लेकिन इसमें कुछ प्रोसीजर संबंधित दिक्कतें हैं। अगस्त से अक्टूबर तक का समय आमतौर पर कटाई के लिहाज से व्यस्त सीजन रहता है, लेकिन फिलहाल पाम तेल की कीमतों में गिरावट जारी है। देशी बाजारों के साथ साथ विदेशी बाजारों में गिरावट का दौर देखने को मिल रहा है। Bureau report, market times TV.